सबसे पहले CHEMISTRY में आपको तत्वों के बारे में पता होना चाहिए। तत्व, तत्व माने होता है एलिमेंट, एलिमेंट माने तत्व। तो तत्व क्या होते हैं? तत्व पदार्थ का शुद्धतम रूप होता है। कोई भी पदार्थ है उसका शुद्धतम रूप तत्व कहलाता है, जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना होता है। परिभाषा यही है। तत्व क्या होता है? तत्व पदार्थ का शुद्धतम रूप होता है जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना होता है। और अभी तक संभवतः 118 तत्व खोजे जा चुके हैं। अब इन तत्वों को व्यवस्थित रूप से अध्ययन करना है हमको, या हमारे वैज्ञानिकों ने किया है। तो एक बात ध्यान रखो, जो आप सौदा लेने जाते हैं, सामान लेने जाते हैं, तो जनरल स्टोर होता है। तो जनरल स्टोर में अलमारियां होती हैं और आपने मांगा नहाने का साबुन तुरंत दे दिया, आपने मांगा कपड़े धोने वाला साबुन तुरंत दे दिया, आपने तेल मांगा उसने तुरंत दे दिया, आपने अन्य वस्तुएं मांगी जो भी हैं आप लेने जाते हैं जनरल स्टोर पर, तो वो तुरंत दे देता है, क्योंकि उसने एक व्यवस्थित जगह में वह एक जैसी वस्तुएं रखी हैं जो एक जैसा काम करती हैं, एक जैसे गुण होते हैं, तो उसने एक अलमारी में रख दी। इसी तरह जो 118 तत्व हैं इनको व्यवस्थित करने के लिए आवर्त सारणी बनाई गई, आवर्त सारणी बनाई गई, आवर्त सारणी। आप कई बार आवर्त सारणी बनाते भी हैं, जैसे कि प्रैक्टिकल में आपने लिखा होगा प्रेक्षण सारणी लिखा है, ठीक है। तो इसी तरह एक आवर्त सारणी होती है। तो सबसे पहले मेंडलीफ, अब मेंडलीफ भी लिखा रहता है कई जगह, ठीक है। तो मेंडलीफ ने सबसे पहले आवर्त सारणी बनाई, आवर्त सारणी बनाई मेंडलीफ ने, ठीक है। और इन्होंने आवर्त सारणी बनाने का जो आधार माना वो परमाणु भार माना, परमाणु भार माने परमाणु भार को लेकर ही चले, ठीक है। ध्यान रखना, परीक्षा में इतना ही पूछा जाएगा कि सबसे पहले आवर्त सारणी किसके द्वारा बनाई गई, तो मेंडलीफ के द्वारा बनाई गई, ठीक है। इन्होंने क्या आधार माना आवर्त सारणी में? परमाणु भार, ठीक है। भार को द्रव्यमान संख्या भी कहते हैं, एक बात तो यही है। चलो फिर इसके बाद आवर्त सारणी पर एक वैज्ञानिक हुए हैं मोसले, इन्होंने कार्य किया। मोसले ने बच्चों आधुनिक आवर्त सारणी बनाई। अब आधुनिक इसलिए बोला क्योंकि आजकल हम यही पढ़ते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी बनाई। किन्ने बनाई? मोसले ने बनाई, ठीक है। इनकी आवर्त सारणी का आधार था परमाणु क्रमांक। इनका क्या आधार था? परमाणु क्रमांक।
ठीक है, इन्होंने परमाणु क्रमांक को आधार माना। दूसरी बात, अब परीक्षा में आपसे पूछा जाएगा, भाषा लिखी होगी कि बताओ आवर्त नियम क्या है, कौन सा आधुनिक आवर्त नियम। ठीक है, तो क्या है बच्चों, देखो परमाणु क्रमांक, क्रमांक माना होता है संख्या, परमाणु संख्या बोल दो। जैसे जिस तरह से आपका क्लास में हाजिरी नंबर होता है, हाजिरी नंबर, ठीक है, हाजिरी नंबर होता है, किसी का एक होता है, किसी का दो होता है, किसी का पाँच होता है, जैसी भी होता है, ठीक है। तो इनका भी बच्चों हाजिरी नंबर होता है, बस इतना अंतर है, इनका बदलता नहीं है। जैसे कि अपन बात कर लेते हैं, जैसे सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह है, ध्यान रखें, मैग्नीशियम का बच्चों बारह है, ठीक है, क्लोरीन का सत्रह इंपॉर्टेंट इसलिए बता रहे हैं आपको ये। तो इनका ये हाजिरी नंबर है, माने ये परमाणु क्रमांक है, इनका ये परमाणु संख्या है, ठीक है। तो क्या बोला आधुनिक आवर्त नियम में, क्या कहा गया कि जब तत्वों को हम आवर्त सारणी में बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक, यह है आपका परमाणु क्रमांक, जब हम आवर्त सारणी में तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक में रखते हैं तो एक निश्चित समय बाद समान गुण वाले तत्व पुनः आ जाते हैं। जैसे कि उदाहरण दें, आपने क्या किया, जो जनरल स्टोर की दुकान है, यहाँ माने नहाने वाले साबुन रखे हैं, ठीक है, यहाँ आपसे ऐसे चलना शुरू किया और फिर घूमते घूमते कहाँ आ जाओगे, पुनः उसी, उसी अलमारी के पास आ जाओगे, तो पुनः उसी के पास पहुँच गए आप कि नहीं पहुँचे। इसी तरह बच्चों जो आपकी आवर्त सारणी होती है, उसी तरह जो आपकी आवर्त सारणी होती है, जैसे कि एक से लेकर के बच्चों इसमें अठारह समूह होते हैं और ऊपर से नीचे की ओर ये होते हैं समूह, ठीक है। और ऐसी ऐसी जो लाइनें होती हैं इन्हें बोलते हैं अपन आवर्त। क्या बोलते हैं, आवर्त। जब हम ऐसे ऐसे चलते हैं, ठीक है, पर लौट के भी तो आएंगे अपन यहाँ से, ऐसे गिनती रखिए अपन ने, एक दो तीन ऐसे आएंगे। तो अब एक समूह में जो तत्व रखे जाएंगे इसे इन्हें समूह बोलते हैं, इन्हें ग्रुप बोलते हैं। तो इनमें समान गुणों वाले तत्व रखे गए हैं। जैसे कि यहाँ हाइड्रोजन रखा है, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. तो जब एक समूह में जो तत्व आपको मिलेंगे वो समान गुणों वाले होंगे। ध्यान रखें, ये ध्यान रखें, परीक्षा में पूछा जाता है कि बताओ एक समूह में कोई एक समूह है, उनमें जो तत्व रखे गए हैं वो समान है कि असमान है। तो किसी भी समूह में समान गुणों वाले तत्व रखे जाते हैं, ठीक है। तो उसको अपन थोड़ा सा साफ कर देते हैं, तो आप एक कॉपी में लिखते जाएं। ये इतनी इंपॉर्टेंट जानकारी है, कोई भी परीक्षा हो, अपने इंडिया की कोई भी परीक्षा हो, एक भी प्रश्न आपका किसी भी कंपटीशन में यहाँ से बाहर नहीं होगा अगर आपने हमारे सभी वीडियो देख लिए, ठीक है। तो देखो आवर्त सारणी की बात कर रहे थे, देखो आवर्त की बात कर रहे थे, आवर्त सारणी, आवर्त, हम आवर्त बना रहे हैं ऐसे चार पाँच छः, ये सात आवर्त होते हैं और इस तरह ऐसे इनमें अपन तत्व भरते हैं। देखते जाना, इनको हम बना चु-, बनवा चुके हैं पुरानी वीडियो में, विधि भी बता दी है इनको याद कैसे करेंगे, याद करना जरूरी है। जिसको नौकरी करना है, सरकारी नौकरी करना है तो इसे समझ लें, याद करना, ठीक है। अब बच्चों क्या है, इस तरह से ये होते हैं आप, ये होते हैं आपके ग्रुप माने समूह, इन्हें क्या बोलते हैं, समूह। ऊपर से, ऊपर से नीचे की ओर चलते हैं, ऊपर से नीचे की ओर जब समूह में चलते हैं बच्चों तो ध्यान रखें आकार बढ़ता है, आकार में वृद्धि होती है, ध्यान रखें। पूछा जाएगा परीक्षा में, जब किसी समूह में ऊपर से नीचे की ओर चलते हैं तो आकार में वृद्धि होती है, समझ रहे बात। और जब हम बाएं से दाएं तरफ चलते हैं, जब हम बाएं से दाएं तरफ चलते हैं तो आकार में कमी होती है, आकार में कमी, ध्यान रखें, ध्यान रखें, भूलना नहीं है, समझ गए बात आप। दूसरी बात देखो, यहां से हम बात कर लेते हैं तो यहां पर बच्चों कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रेंसियम। आपको ये याद रखना है, हाइड्रोजन, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, इतना ही आपकी परीक्षा में आएगा, इतना ही आपकी परीक्षा में आएगा, इससे बाहर नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। चलो यहाँ बच्चों जो आपका अठारह समूह है, यहाँ बच्चों आपका अठारहवां समूह है, विस्तार से नहीं बता रहे हैं क्योंकि हम बता चुके हैं पुरानी वीडियो में। तो जो लास्ट का आपका समूह है इसे अपन अक्रिय गैसें बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अक्रिय गैसें, मतलब ये गैसें जो है कम ही क्रिया करती हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ आपका बच्चों, यहाँ आपका हीलियम आता है, यहाँ आपका नियॉन आता है, आर्गन आता है, क्रिप्टॉन आता है, जीनॉन आता है और रेडॉन आता है। <clears throat> Helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ठीक है, रेडॉन आता है, ठीक है, ये आपका रेडॉन हो गया यहाँ पर, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. दूसरी बात, अब क्या है परीक्षा में कहाँ तक पूछा जाएगा, ये सभी पूछे जाते हैं। तो ये अक्रिय अठारहवें समूह के तत्वों को अक्रिय गैसें कहते हैं क्योंकि ये कम क्रिया करती हैं, ठीक है। तो ये पहली बात तो आपको ये ध्यान रखना है। अब आपको ध्यान क्या रखना है बच्चों, जो इम्पोर्टेंट है, जो इम्पोर्टेंट है तो पहले जो आपका, पहला जो आपका आवर्त है इसमें बच्चों दो तत्व होते हैं, ध्यान रखना। इस तरह से चलोगे फिर आपको आठ मिलेंगे, फिर आठ मिलेंगे, फिर आपको अठारह मिलेंगे, फिर आपको अठारह मिलेंगे, ठीक है, फिर आपको बत्तीस मिलेंगे, फिर आपको बत्तीस मिलेंगे।
तो प्रिय छात्रों, आपको ये सूत्र याद रखना है, सूत्र बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं फिर कहोगे सर आपने बताया नहीं। ये सूत्र आपको याद रखना है दो आठ आठ, इतना ही याद रख लो, दो आठ आठ अठारह, इतना ही परीक्षा में पूछा जाएगा, ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। दो आठ आठ, दो आठ आठ अठारह अठारह, इतना ध्यान रख लो, ठीक है। और ये पहले समूह के तत्व हैं, वो आपके अठारह के हैं, विस्तार से बताएंगे तो पूरा एक दिन लग जाएगा। तो ये हम पुरानी वीडियो में बता चुके हैं, ये आपको पता होना चाहिए। ऊपर से नीचे को चलते हैं तो आकार बढ़ता है और बाएं से दाएं तरफ चलते हैं तो आकार में कमी होती है। ये सामान्य गुण है तत्वों का, ठीक है। और बाएं से दाएं तरफ आवर्त होते हैं और ऊपर से नीचे की ओर समूह होते हैं, ठीक है। तो समूह कितने होते हैं? समूह आपके अठारह होते हैं और सात आपके आवर्त होते हैं। ध्यान रखना, ये आपको इम्पोर्टेंट है, ठीक है। चलो, ये आपने ध्यान रख लिया है। अब <clears throat> परीक्षा में क्या पूछा जाएगा आपसे? परमाणु के बारे में। परमाणु क्या है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। तो देखो बच्चों, पदार्थ का सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाता है परमाणु कहलाता है, ठीक, परमाणु कहलाता है। तो ये परमाणु का हम छोटा सा एक चित्र बना रहे हैं। परमाणु के अंदर बच्चों क्या होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं और इलेक्ट्रॉन जो हैं इनकी कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन कक्षा में चक्कर लगाते हैं। तो परीक्षा में पूछा जाएगा, ये आपका प्रोटॉन है, ये आपका न्यूट्रॉन है और ये आपका इलेक्ट्रॉन, इनकी खोज किसने की थी, इनकी खोज किसने की थी, ये परीक्षा में आपका पूछा जाएगा। तो देखो, अब <clears throat> ये मार्कर पेन है तो हमने लिख दिया पेन, ठीक है। पेन ये हमारा किस कंपनी का है? ये है आप हमारा आर टी सी, ठीक है। तो प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की थी। अगर परीक्षा में बच्चों ऐसा आ जाए गोल्डस्टीन, ठीक, गोल्डस्टीन, तो आप गोल्डस्टीन लगाएंगे और गोल्डस्टीन नहीं आता तो रदरफोर्ड लगाएंगे, ठीक है। इलेक्ट्रॉन की खोज थॉम्सन ने की थी, ठीक है, और न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी। पेन किस कंपनी का? R T C. Proton की खोज रदरफोर्ड ने की थी, इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी, टी सी थॉम्सन। एन माने न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी, ठीक है। दूसरी बात, प्रोटॉन पर धनावेश होता है, इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश होता है, न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं होता है, न्यूट्रॉन उदासीन होता है, न्यूट्रॉन उदासीन होता है। और जो आपका इलेक्ट्रॉन है इस पर आवेश भी पूछा जाता है, तो माइनस एक दशमलव छः गुणित दस पे घात है माइनस उन्नीस कूलाम। कूलाम क्या है? आवेश नापने की इकाई है। इतना आपको आना चाहिए, इतना आपको आना चाहिए, ठीक है। चलो, पदार्थ का सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाता है लेकिन रासायनिक क्रिया में भाग लेता है, परमाणु कहलाता है, ठीक है। ये परमाणु की परिभाषा है। अब आपसे पूछेंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है? तो कक्षा दस में और NTSE में सरल पूछा जाता है, लेकिन आप बारह में पूछेंगे तो बहुत कठिन है। One S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D ten, इस तरह से लिखोगे आप बारह में। लेकिन दस में NTSE में बहुत सरल है, तो आप ध्यान रखें। चलो अपन देखते हैं कैसे परीक्षा में पूछा जाएगा। परीक्षा में जो पूछा गया है वो हम बताते हैं। सोडियम का पूछा गया है और परीक्षा में मैग्नीशियम का भी पूछा गया है और प्रिय छात्रों क्लोरीन का भी पूछा गया है, ठीक है। क्लोरीन का भी पूछा गया है और मैग्नीशियम का भी पूछा गया है और सोडियम का भी पूछा गया है, ठीक है। तो देखो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो किसी भी कोई भी कक्ष है बच्चों, कक्ष में इलेक्ट्रॉन हमेशा अपन टू एन स्क्वायर सूत्र से ज्ञात करेंगे। परीक्षा में ये भी पूछा गया, किसी भी कक्ष में इलेक्ट्रॉन जो है टू एन स्क्वायर सूत्र से ज्ञात करते हैं, टू एन स्क्वायर सूत्र से ज्ञात करते हैं। ये भी परीक्षा में पूछा गया है, इसलिए बता दिया आपको, ठीक है। तो देखो इसका परमाणु क्रमांक सत्रह होता है, इसका बारह होता है, इसका ग्यारह होता है, ठीक है। देखो अपन हमने आपको बताया था सूत्र याद कर लो, दो आठ आठ अठारह ही तो बोला था हमने। अगर आपने इतना याद कर लिया तो आपके दो नंबर कंप्लीट, एक तरफ आपके दो अंक कंप्लीट है। अगर आपने इतना याद कर लिया तो कैसे समझो बात। ग्यारह तक संख्या पहुंचाना है अपन को, तो क्या लिखेंगे, पहले दो लिखेंगे, दो के बाद आठ लिखेंगे, आठ दो दस और आठ अठारह। अब देखो अपन को करना था ग्यारह, ग्यारह करना था तो माने आठ दो आठ दस एक ग्यारह, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ए है, ठीक है। इससे बना रहा है अपन, इसका देखो दो आठ दस और क्या जोड़ें, दो जोड़ो बारह, आ दो आठ दो आ गया आपका। परीक्षा में पूछा गया। क्लोरीन का देखते हैं सत्रह का, तो दो आठ दस और सात सत्रह, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। कितना सरल है। परीक्षा में यही पूछा जाता, अलग से कुछ नहीं आता। आपने सभी वीडियो देख लिए तो ऐसी कोई ताकत नहीं है किसी भी कंपटीशन की परीक्षा में आपको फेल कर दें। तो इतना देख लें आप और कॉपी में लिख लें, कोई दिक्कत हो आप ज़रूर बताओ।
ठीक है, चलो। और प्रिय छात्रों, अब क्या पूछेंगे आपसे वो, अब क्या पूछेंगे कि जो बच्चों सोडियम है, सोडियम का किसी सूत्र का नाम बता दो एक, तो NaCl है, सोडियम क्लोराइड, ये नमक का सूत्र होता है। Na धन होता है, Cl ऋण होता है। ठीक है, अब परीक्षा में ये भी पूछेंगे क्योंकि जो Cl ऋण है वो पूछेंगे कि बताओ Cl ऋण है, Cl ऋण में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, कितने इलेक्ट्रॉन हैं, कितने इलेक्ट्रॉन हैं। कभी भी ऐसा प्रश्न आया तो देखो क्लोरीन जो है इसका परमाणु क्रमांक होता है सत्रह, ये बताया था हमने, देखो सत्रह। तो जब इलेक्ट्रॉन ऊपर लग जाए तो अपन जोड़ते हैं, सत्रह एक अठारह, आपका उत्तर कितना है, कितना आंसर है आपका, अठारह इलेक्ट्रॉन होते हैं। ध्यान दें अठारह। अब हम आपसे कहें कि प्रिय छात्रों आप ये बता दो, आप ये बताओ, आप ये बताओ, आप ये बताओ कि <clears throat> कि जो आपका मैग्नीशियम है, ठीक है, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हैं। तो सिंपल सी बात है, जब इलेक्ट्रॉन लगता है तो जोड़ते हैं और धन लगता है तो घटा देते हैं। तो मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक बारह है, परीक्षा में पूछा जाए जो धन लगा है उसको घटा देना हमेशा, तो दस, दस इलेक्ट्रॉन है किसमें, मैग्नीशियम दो धनायन में। ध्यान रखें, हमेशा परीक्षा में पूछा गया है। ठीक है, अब इसी चक्कर में ये दो इलेक्ट्रॉन त्याग देता है, ये इलेक्ट्रॉन बच्चों दो इलेक्ट्रॉन त्याग देता है, इसलिए ये M G C L two बनाता है, माने मैग्नीशियम क्लोराइड बनाता है। M G C L two परीक्षा में हर साल पूछा जाता है कि मैग्नीशियम क्लोराइड का सूत्र बता दो, तो ये है मैग्नीशियम क्लोराइड। सोडियम क्लोराइड का हम आपको बता चुके हैं। ठीक है, तो ये आप देख लें और कॉपी में आप लिखते जाएं। ठीक है, चलो दूसरी बात बच्चों, अब आपसे कोष के नाम भी पूछ सकते हैं, वो कोष के नाम बता दो। तो बच्चों कोष के नाम क्या होते हैं वो अपन देख लेते हैं, <clears throat> बहुत सरल है, आप धैर्यतापूर्वक वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत समझ में आया और ज़िंदगी भर के लिए काम में आएगा। आप जल्दबाजी ना करें, कोष के बारे में पूछेंगे आपसे। देखो वो तो बच्चों क्या है, हमने परमाणु का एक चित्र बना रहे हैं, ठीक है। तो बच्चों ये कोष होते हैं के एल एम एन ओ, ये बच्चों कोष होते हैं के एल एम एन ओ, ठीक है। दूसरी बात, जो बच्चों कोष होते हैं, कोष होते हैं वो उपकोष से बनते हैं, ठीक है। उपकोष बच्चों जो है कोश उपकोष से बने बनते होते हैं, कोश उपकोष से बने होते हैं। और जो उपकोष है बच्चों कक्षकों से बने होते हैं, कक्षकों से, ठीक है। तो देखो जो उपकोष होते हैं वो बच्चों एस पी डी एफ होते हैं। एस में बच्चों एक कक्षक होता है, ध्यान रखें। पी में तीन कक्षक होते हैं, डी में पांच कक्षक होते हैं, एफ में सात कक्षक होते हैं, ये ध्यान रखें। और एक कक्षक में, एक कक्षक में, एक कक्षक में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन ही भर सकते हैं, ये भी आपको ध्यान देने वाली बात है। एक कक्षक में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। तो आपसे सिर्फ इतना ही पूछा जाएगा कि कोश के नाम बता दो, तो बता देना के एल एम एन, ये क्या होते हैं, ये आपके कोश होते हैं। क्या होते हैं, कोश होते हैं, ठीक है, ये आपके कोश होते हैं। चलो अब बच्चों वो आपसे पूछेंगे, जो इंपॉर्टेंट तत्व होते हैं, आपसे पूछेंगे कार्बन। कार्बन का संकेत क्या है, तो एक सी होता है, ठीक है। और कार्बन का परमाणु क्रमांक क्या होता है बच्चों, छः होता है। अब आपसे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी पूछ लेंगे इसी बात पर, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पूछ लेंगे तो बना देना है दो और चार, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। अब कार्बन आपसे और, और क्या पूछेंगे, कार्बन के पूछेंगे आपसे अपर रूप, कार्बन से पूछेंगे आपसे अपर रूप। तो कार्बन के बच्चों तीन अपर रूप होते हैं, क्या होते हैं, हीरा, ग्रेफाइट और फुलेरीन। फुलेरीन इतना आपसे पूछेंगे। कार्बन के तीन अपर रूप होते हैं, हीरा, ग्रेफाइट, फुलेरीन, ठीक है। दूसरी बात पूछेंगे सबसे कठोर पदार्थ कौन सा होता है, हीरा होता है, ये भी आपसे पूछेंगे, ठीक है। तो ये परीक्षा में पूछा गया है, तो आप ध्यान से इसे लिखते जाएं। तो इसको हम अब यहाँ से साफ करते हैं। तो आप इसे क्या पूछा गया परीक्षाओं में आपसे, तो देखो अब बच्चों आपसे पूछा गया है धातु के बारे में, अधातु के बारे में और उपधातु के बारे में, ठीक। तो देखो अभी हम आपको सिर्फ इतना ही बता रहे हैं, आवर्त सारणी में बाएं तरफ धातुएं होती हैं, दाएं तरफ अधातुएं होती हैं, ठीक है, और अधातुओं में ही आपको उपधातु मिलेंगी, ठीक है। इतना ही आप, आप अभी यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखो। धातुएं क्या करती हैं, इलेक्ट्रॉन को त्यागती हैं, माना जिस पर धन ऋण धन लगता है, जैसे यानी धन, जिस पर धन लगेगा वो धातु होगी और जिस पर ऋण लगता है वो अधातु होती है। ये आपको अभी के लिए ध्यान रखना है बस, ठीक है, ज़्यादा ध्यान मत रखें आप।
चलो अब बच्चों क्या है, परीक्षा में परीक्षा में पूछा गया है मिश्र धातु। मिश्र माने होता है मिश्रण, माने दो या दो से अधिक धातुओं का मिश्रण, दो या दो से अधिक धातुओं का, धातुओं को मिलाना, वो मिश्र धातु है। तो परीक्षा में वही आता है जो आपके घर में होता है। तो पहली बात, आपके घर में बच्चों क्या होता है? पीतल। पीतल, पीतल होता है आपके घर में। तो पीतल जो है कॉपर प्लस जस्ता से मिलकर के बना होता है, ध्यान रखो, याद कर लो। आपके घर में जो पीतल के बर्तन हैं वो कॉपर और जस्ता से मिलकर के बने होते हैं, ठीक है। कॉपर, कॉपर का बच्चों, कॉपर को अपन तांबा भी कहते हैं, अपन इसको ताम्र भी कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखें। दूसरी बात, तांबा जब काफ़ी समय तक रखा रहता है, ठीक है, तो ये हरा हरा सा हो जाता है, तो उसका सूत्र है हरे हरे का, कॉपर कार्बोनेट, कॉपर हाइड्रोक्साइड। ध्यान रखें, ये परीक्षा में पूछा गया है, कॉपर कार्बोनेट, कॉपर हाइड्रोक्साइड। ये हरे रंग का होता है, ये हरा रंग का होता है, ठीक है। तो पूछेंगे आपसे, कॉपर का जब संक्षारण होता है, कॉपर में जंग लग, लगना कह सकते हैं, कॉपर का संक्षारण होता है, तो कॉपर के ऊपर एक हरे रंग की परत जम जाती है, तो उसका सूत्र बता दो। तो ये सूत्र है कॉपर कार्बोनेट, कॉपर हाइड्रोक्साइड, ठीक है। ये गलत हो गया है, ये गलत हो गया है, C U C O three, copper carbonate और कॉपर यहाँ सी यू है, हैं O H whole two H two, ये है कॉपर कार्बोनेट, कॉपर हाइड्रोक्साइड। तो परीक्षा में आपसे पूछेंगे कि बता दो पीतल किससे मिलकर के बनी है, तो कॉपर और जस्ता से मिलकर के बनी है। चलो अब आपसे पूछेंगे कि जो कांसा है, जो कांसे के बर्तन बहुत आवाज करते हैं, वो किससे बना होता है? तो कांसा जो है कॉपर और टिन से मिलकर के बना होता है। कॉपर है यह टिन, टिन का संकेत क्या होता है, ध्यान रखें, याद कर लें, एस एन, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट हर साल आता है, कोई भी परीक्षा हो दुनिया की सब में आता है, दुनिया की कोई भी परीक्षा हो सभी में पूछा जाता है। जर्मन सिल्वर, जर्मन सिल्वर हर परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक है, हर परीक्षा में पूछा जाता है, हर परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक है। तो देखो इसको अपन कैसे याद रखेंगे, जैसे ऐसे ये बना होता है कॉपर का, जस्ता का और निकल का, कॉपर, जस्ता, निकल, ठीक है। तो बच्चों जब छोटे, जब हम छोटे थे, जब हम छोटे थे तो वो, हम्म, सर्दियाँ चल रही हैं, तो सर्दियों में क्या है, अ, जो जैकेट होती थी उसको जर्किन बोलते थे। क्या बोलते थे? जर्किन, जर्किन बोलते थे, जर्किन। तो जा से आप जिंक याद कर लेना, जिंक, का से कापर और नी से निकल, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो जर्मन सिल्वर है, जर्मन सिल्वर है, इसको अपन कैसे याद रखेंगे, इसको कैसे याद रखेंगे? जो जर्मन सिल्वर है आपको याद रखना है जर्किन, बस। जा से जेड एन, के से कॉपर और नी से निकल, माने जस्ता, कॉपर और निकल से आपका बना होता है जर्मन सिल्वर। क्या बना होता है? जर्मन सिल्वर, ठीक है, ये आपको याद हो जाएगा। जर्मन सिल्वर मिश्र धातु है, इसमें क्या मिला होता है? जिंक, कॉपर, सिल्वर, ठीक है, कॉपर, जस्ता, निकल, ये आपको याद रखना है। परीक्षा में इतना ही आएगा, इससे एक्स्ट्रा नहीं आएगा, ठीक है। दूसरी बात एक और पूछे जाएंगे आपसे, मैग्नेलियम मिश्र धातु जो है किससे बनी होती है? मैग्नेलियम, मैग माने मैग्नीशियम, मैग्नेलियम ये है आपका एल्यूमिनियम। तो जो मैग्नेलियम है वो मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम के मिश्रण से बनती है, तो ये ध्यान रखना। जो मैग्नेलियम है वो मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम से मिलकर बनी होती है, ठीक है, परीक्षा में ये हमेशा पूछा गया है। तो जो इम्पोर्टेंट है वो आपको बता रहे हैं। जब हम फुल वीडियो बनाएंगे सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट तो वो वीडियो भी आप देखें। चलो अपन अब देखते हैं, परीक्षा में पूछा जाता है समस्थानिक। समस्थानिक देखो, सम माने होता है समान, स्थानिक माने होता है स्थान। तो आवर्त सारणी में सबको एक नियत स्थान पर रखा गया है, माने सबको एक हाजिरी नंबर दिया गया, जिसे अपन बोलते हैं परमाणु क्रमांक। जिसे अपन क्या बोलते हैं? जिसे अपन बोलते हैं परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक, ठीक है।
तो समस्थानिक वे तत्व होते हैं जिनका एक ही परमाणु क्रमांक होता है। अगली बात, समस्थानिक वे तत्व होते हैं जिनका एक ही परमाणु क्रमांक होता है। लेकिन, लेकिन अलग क्या होता है? अब अलग होता है परमाणु भार। परमाणु भार। अब परीक्षा में आपसे पूछा जाएगा जो हाइड्रोजन है आपका, इसके समस्थानिक बता दो, बता देना वन एच वन, एक होता है वन एच टू, एक होता है one H three, one H one, one H two, one H three. इसका नाम है प्रोटियम, इसका नाम है ड्यूटीरियम, इसका नाम है ट्राइटियम। अब ये पूछेंगे जो प्रोटियम है आपका, इसमें न्यूट्रॉन बता दो, तो न्यूट्रॉन निकालने के लिए ऊपर में से नीचे की संख्या घटा दो, तो न्यूट्रॉन जीरो है, इसमें न्यूट्रॉन एक है और इसमें न्यूट्रॉन दो है। परीक्षा में पूछेंगे वो कि जो वन एच वन समस्थानिक है हाइड्रोजन का प्रोटियम, उसमें न्यूट्रॉन कितने हैं, जीरो। ड्यूटीरियम बोलते हैं इसे, ड्यूटीरियम में न्यूट्रॉन कितने हैं, एक, और ट्राइटियम में न्यूट्रॉन है दो। तो ये परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है जिसका उत्तर आपने देख लिया है। ठीक है, तो इस तरह परीक्षा में बहुत सरल प्रश्न हमेशा आते रहते हैं। अब बच्चों आपसे क्या पूछा गया है, आपसे और क्या पूछा गया है, अब पूछा गया है आपसे प्रबल क्षार। प्रबल क्षार, तो देखो ध्यान से इसका उत्तर कैसे निकालोगे। तो आवर्त सारणी के जो पहले समूह के तत्व हैं, पहले समूह के तत्व हैं, जैसे कि आपका है हाइड्रोजन, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, पहले समूह के, इसलिए बोला था हमने याद कर लो ये। अगर बच्चों ए ए ए ए आपकी जो आपके जो हाइड्रोक्साइड बनाते हैं प्रबल क्षार होंगे, परीक्षा में आ जाए आपका बच्चों तो इनको ही सही बनाना, ये आपके प्रबल क्षार होते हैं। बस ओ एच और जोड़ना, L I O H, N A O H, K O H, ये आपके प्रबल क्षार होते हैं। ठीक है, ये आपके प्रबल क्षार होते हैं। माने आवर्त सारणी में जो पहले समूह के तत्व हैं आपके, अगर उनके साथ ओ एच जुड़ जाए तो वो प्रबल क्षार होते हैं। तो प्रिय छात्रों, आप अगला वीडियो देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी कोई भी परीक्षा नहीं होगी आपकी ज़िंदगी में कि इनसे प्रश्न बाहर चला जाए। कोई भी परीक्षा हो, एसआई लेवल की परीक्षा हो, कोई भी परीक्षा हो, आपका प्रश्न बाहर नहीं होगा। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।